फॉर्मुला बुक्टेट में नोट करें, Self Energy of a Conducting Sphere या Work Done in Charging of Conducting Sphere एक ही बात है, क्योंकि जितना Work Done लगेगा चार्जिंग में वही क्या है, इसकी Self Energy, तो Self Energy of a Conducting Sphere, एक Conductor है, Conductor का चार्ज हमेशा उसकी सर्फिस के ऊपर ही रहेगा, मान लो ये Conductor Shell है और इसका Radius Capital R है, मैं इसे Charge करना चाहता हूँ Capital Q तक, Full Charge, तो शुरूर मैंने DQ Charge रखा होगा, फिर DQ, DQ, DQ रखा हो, किसी भी इंस्टेंट पे अभी Charge कितना हो चुका है Q, पर मुझे कितना करना है Capital Q, तो और DQ लाना पड़ेगा, तो पहले मैं छोटा वर्गडर निकालूँगा, फिर मैं इंटिग्रेट करके बड़ा निकालूँगा, तो आपने इसका प्रूफ आपको करने की जुरूरत नहीं है, अब फॉर्मुला नोट करें, Self-Energy of a Conductor is given by Q² divided by 8 Pi Epsilon 0 R, यह फॉर्मुला नोट करें, वेरे कापितल Q is, चार्ज स्टोर इन अ कंड़क्टर,